हेलो डॉग लवर्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने डॉग या पप्पी या अडल्ट है उसको गर्मियों में ये ज़रूर खिलाएं पिलाएं, क्योंकि जैसे अभी गर्मी आ गई है, गर्मी आती है आपका डॉग क्या होता है कि खाना पीना कम कर देता है, सुस्ता रहता है, स्ट्रेस हो जाता है, हीट स्ट्रेस भी हो सकता है, एनवायरनमेंट स्ट्रेस भी हो सकता है, सोशल एनवायरनमेंट है उसकी वजह से भी गर्मियों में स्ट्रेस आपके डॉग में हो जाता है, जिसकी वजह से डॉग को न तो भूख लगती है। रही बात जैसे आप उसके पास खाना लेकर के जाते हैं तो आप अपना डॉग है वह दूर चला जाता है या बैठ जाता है या खाता है तो धीरे धीरे बहुत ही जो सुबह का खाया हुआ शाम तक खाता है या खाता ही नहीं। बहुत डॉग के अंदर इस तरह देखा गया। तो आपको शॉर्ट में बता दिया जाए, जितने भी जो डॉग लवर्स इस चैनल से जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि डॉग के बारे में भी आपको सही जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यदि आप अपने डॉग को गर्मियों में 2 से 3 चीज़ें बताऊंगा वह खिलाएंगे, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एक तो आप दही का प्रयोग आप अपने डॉग में ज़रूर करवाएं, दही आप अपने डॉग को ज़रूर दें, लेकिन दही की भी एक लिमिट होती है कि आप 3 से 4 यानी शाम होने से पहले पहले आप अपने डॉग को खिला देना चाहिए, जो सबसे अच्छा रिजल्ट देता है। इसी के साथ साथ आप छाछ का भी प्रयोग करें, दही छाछ दो यदि आप अपने डॉग को गर्मियों में खिलाएं सबसे अच्छा बेनिफिट देखने को मिलेगा। दही छाछ में आप रोटी मिला करके भी आप अपने डॉग को दे सकते हैं। रही बात यदि आपके डॉग को एक जो तरबूज होता है, वाटरमेलन होता है, उसका भी आप प्रयोग कर सकते हैं। उसकी जो गिरी होती है रेड रेड, उसका आप प्रयोग करें, उससे आपके डॉग को एक तो डिहाइड्रेशन का शिकार नहीं होगा, आपका डॉग स्ट्रेस में नहीं आएगा और आपके डॉग में अलग ही तरह से आपका डॉग खाना पीना या खाता रहेगा या सुस्त बिल्कुल भी नहीं होगा। तो दही, छाछ और वाटरमेलन एंड तरबूज, इन 3 चीज़ का प्रयोग करें। वैसे आने के लिए बहुत चीज़ें, लेकिन गर्मियों में ये चीज़ें आपको आसानी से कहीं पर भी उपलब्ध हो जाएंगी और आप अपने डॉग को दे सकते हैं। रही बात इस तरह कमेंट्स आ सकते हैं कि दही और छाछ कई डॉग हैं जो बहुत कम खाते हैं, तो यदि आपके डॉग नहीं खा रहे हैं तो उसके अंदर आप ग्रेवी का प्रयोग कर सकते हैं। जिस तरह से पेडिग्री ग्रेवी है, ड्रूल्स की ग्रेवी है, अदर जो कंपनी की ग्रेवी है, वह थोड़ी आप ग्रेवी उस डॉग में आप उस दही छाछ में मिला दें और जो भी आप रोटी मिला रहे हैं उसमें मिला दें। 2 से 3 दिन यदि आप उसमें ग्रेवी मिक्स करके देंगे तो आपका डॉग दही छाछ आप आसानी से खाना स्टार्ट कर देगा। तो ये दही छाछ और इस तरह का यदि आप गर्मी में प्रयोग करेंगे तो आपको और भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसी तरह से आपके डॉग में किस तरह के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, उस सिम्टम्स के आधार पर आप अपने डॉग को क्या देना चाहिए गर्मियों में, आपको आने वाले समय में इस चैनल पर लॉन्ग में एक वीडियो मिल जाएगी, तो उसके बारे में भी आप कमेंट्स कर सकते हैं। तो ये वीडियो जितना हो सकता है डॉग लवर्स है उनके साथ शेयर करें। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।